हालो मेंबर्स आप देखो आज का वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है अगर किसी ने आदानी ग्रूप में इन्वेस्ट किया है देखो आज आदानी ग्रीन के रिजल्ट आए है quarter to quarter थोड़ा decline है लेकिन year to year बहुत अच्छा जंप है लेकिन question आता है सर आज सभी आदानी स्टॉक्स में ऐसा तो क्या हुआ कि सभी के सभी स्टॉक्स में momentum आई है देखो आदानी पोर्ट की बात करने चाहते साड़े 4% की momentum है आदानी enterprise 6% की momentum आदानी पावर 5% की upper circuit और एक टाइम पे तो आदानी green भी उपर था properly काफी अच्छा उपर था आदानी energy solutions भी clear तो देखो यह सभी चीज़े बताऊंगा वीडियो एंट तक दिखेगा कोई query रेती है comment कर देना ठीक है अब में generally आपकी queries यहाँ पे short out करता रहता हूँ आज की दिन के अंदर एक और वीडियो आ चुका होगा reliance के बारे में reliance मुझे लगता है और उपर जाएगा एक बार जाके जरू चेक आउट का लेना ठीक है चले फटट मुद्दे पे आ जाते हैं देखो short and simple में ध्यान से सुनना जो बोलने वाला हूँ आदानी green के जो result आया है big bit होता हुआ दिखाई जया अब देखो big bit यानि की क्या के बड़े place जो अनुमान लगाते है ब्रोकरेजी साउस जो अनुमान लगाते है उससे काफी better आया है हाला कि quarter to quarter decline है देखो यहाँ पर बताना चाहूँगा C आदानी green के बात करें जाए तो last year के अंदर यहाँ पे 103 करोड का profit था जो अभी बढ़के 256 करोड का profit है यानि कि जम तो बहुत solid है definitely लेकिन point यह है कि quarter to quarter में decline है आप देख सते quarter to quarter लेकिन अगर आप EBITDA proper focus करोगे तो उसमें कुछ जादा decline नहीं है 30 करोड का यहाँ पे हलका स दिया वो इनकी other income है और थोड़ा सा interest बढ़ता हुआ दिखाई दिया है ठीक है लेकिन मुद्दा main हो जाते के sales बड़ी है clear तो हम लोग इसको positive consider करें मैं आपको समझाओगा सर positive क्यों है आप tension मत लेजेगा लेकिन shorten symbol में यह result positive है ठीक है और उसी की वाज़े stock यहाँ पे अदानी green का stock ओके तो यह point हो गए हाँ पे अदानी green का result अब मुद्दा number 2 आता है point number 2 सर सभी अदानी group के stocks उपर क्यों गए तो उसकी सबसे बड़ी वज़ा है यहाँ पे ध्यान से सुनना अदानी group is too big to ignore US की brokerages house होते हैं जैसे कि इंडिया में बहुत सारी brokerages house report निकालते र जैसे अदानी enterprise के यहाँ बहुत बड़े target दी है कितने target दीको यहाँ पे 4368 के target दी है अदानी enterprise के US की brokerage पर्मना यह article नेट पे है search माले आपको मिल जाएगा ठीक है इसका screenshot भी ले लेना अब देको अदानी enterprise के पास जहां तक मेरा अंदाज है जहां तक मैंने news सुनिए करी जो भी airport से revenue आता है वो यहाँ पे अदानी enterprise का है और एक airport है जो अंडर construction है वो बहुत जल्दी यहाँ पे complete हो जाएगा उनका भी revenue बढ़ता हुआ दिखाई दिया सकते हैं बहुत सारे projects pipeline में हैं नयने investing काते हुए दिखाई दिया अदानी group तो इसी के वाज़े से यह बहुत पोर्ट जो लोग miss कर रहें न ठीक है वो काफी शायद मेरे सबसे पस्ताने वाले अगर किसे ने अदानी group में अदानी पोर्ट को focus नहीं किया तो क्योंकि मैंने आपको 1000 की level भी बता दिया था ब्रेक आउट है still यह support लेके bounce कर रहे 20 डेमा देखो 5 यह 6 बार बोल चुका हू को एक बार के लिए test का सकता है ठीक है समझ वेनी बाते है अलाकि इसका result दिखना पड़ेगा कैसा होता है लेकिन average भी result आते है तो मुझे निल का ज्यादा पैनिक हो सकते है stock पे यह stock काफी अच्छी momentum कता हुआ दिखाई दिया है आपका support है 1000 रूपिस का है जो छोटा support हम लोग consider कर सकते है nearby support 1100 का है लेकिन यहां से जो तेजी आ सकती है वो काफी अच्छी आती हुई दिखाई दे सकती है ठीक है अब मुद्दा अगला आ जाता है तो देखो आज की वज़े से stock cube आगे मैंने आपको समझा दिया है short and simple में देखो मैंने आपको पहले भी समझा था कि आदानी ग्रूप 2024 में miss करने वाली चीडिया नहीं बहे जैसे कि PSU में momentum आई वैसी 2024 आदानी ग्रूप का हो सकते है उसका मैं reason 5 से 6 बार अलरड़ी बता च हो चुके है hidden बर्क की hidden बर्क का issues था bond market में इनकी value 0 थी US में वो सभी issues खतम हो चुके है अब क्या बचा है ठीक है तो यह generally आपको focus यह सभी चीज़ां जरू करने चीए अब अगला मुद्दा आ जाता है अब देखो यहां पर जैफरीस की मैंने report पढ़ी थी जैफरीस की report मे अब ऐसा लेका था कि ACC का stock यहां पर 800 के levels mention किये थे 800 के levels दो दिन पहले की report है आज यह stock यहां पर 2500 तक तो पहुंच चुका है तो यहां पर और एक momentum upside रह सकती तो इसको जरूर अडर पर रखीगा miss करने वाले चीडिया यह भी नहीं है ठीक है अब अगला point आ जाता है अब द अब देखो अदानी green में क्या है ध्यान से सुनना जो लोग बोलें कि सर quarter to quarter week है ठीक है तो ध्यान से समझना देखो अदानी group का जो growth है न वो long term का है 2030 का है इनका जो projections है वो 2030 तक का है आप यहां पर देख सकते हैं ठीक है इनका plan है 2030 तक 45 gigawatt की capacity generate करने का अगर यह इतना generate कर लेते तो आज जितने आपे अदानी power revenue generate करें उतना ही एक टाइम पे अदानी green generate कता हूँ आपको दिखाए देखा साड़े 4000 करोल 5000 करोल उतना आपको revenue generate कता हुआ दिखाए देखा और यह जो pipeline है इनका जो product है वो already in progress में है ठीक है आप यहां में देख सकते हैं कि इनका जो आ 60-65% से जादा होना चाहिए वो एक अच्छा profitable business आपका generate हो सकते हैं इनका काफी अच्छा है ठीक है robust है यहां पर आप देख सकते हैं almost 60 तक वैसे पहुच चुका है अगर बात करने चाहिए तो already नया 12,366 megawatt under execution है ठीक है यह जैसे under execution खतम हो चाएगा इनका revenue सीधा approximately जहां त तो जो अभी revenue generate हो रहा है जो power generate यह लोग कर रहे है ठीक है उससे कहीं जधा power यह under execution में है जैसे complete हो जाएगा यह और power generate कर सकते हैं अच्छा revenue generate कर सकते हैं clear यह आप यहां पर definitely देख सते हैं आपर इनका जो CUF है यानि की capacity utilization factor वो साढ़े 700 basis point से बढ़ा है year to year basis पे जो काफी त इतना strong बढ़ता हुआ दिखाई जिया है ठीक है इनका profit आप दिख सकते हैं पे sales इनकी अदानी green की 1900 करोड से बढ़के सीधी year to year basis पे 300 करोड और last आप दिखो 2022 अगर 2021 कंपेर करोगे तो आपको growth दिखाई जिएगा ठीक है आप दिख सकते हैं ग्रोथ यहां पे पहले 700 फिर 300 करोड तो पीछले चार साल में इनकी sales में काफी बड़ोतरी है 41 करोड का profit 49 करोड फिर 103 and 256 करोड तो growth ऐसे दिखो यह लोग इनका जो plan से वो long term का है अगले 10 साल का है और इसके वाज़े से वो हलका हलका निवेश करते रहते हैं यह लोग तो जो लोग आप बोलते हैं क सर quarter to quarter decline है तो सभी stock fall क्यों नहीं करते हैं को stocks उपर क्यों जाते हैं तो देखो हमेशा याद यह रखो कि अगर किसी का plan 4 से 5 सल का है या उससे ज़ादा plan है तो वो उसी की तरह चलेगा long term का देख के वो चलेगा यह लोग ने अदानी group ने अपना future plans बता दिया है कि मेरे पास इतनी capacity है मैं इतनी capacity जंडेट करूँगा आगे जाके ठीक है और इसी के वज़े से यह लोग यहाँ पे नएनी fundraising करते हुए दिखाए दिखो यहाँ पे यह लोग यहाँ पे अभी जितनी भी fundraising की है अदानी green ने ठीक है उसमें से और fundraising करने वाले 9,315 करोड की और देखो और यानि की more fundraising करने वाले हैं इसमें से यहाँ पे 12-300 करोड की fundraising कर चुके हैं तो approximately 6-7,000 करोड की fundraising आगे अगला 18 माईने में करने वाले हैं ठीक है capacity देखो fundraising करेंगे क्या capacity increase करेंगे फिर deadpool आप में हाँ पे दिखाए दिखाए दिरे उसको भी कम करने की कोशिश कर रहा है ठीक ह तो आप मुद्दा यह समझें कि growth path पे सभी अदानी group के stocks गया हैं समझे नहीं बात हैं आप यहाँ पे देख सते 2030 जग 45 Gb का इनका plan है इवन यहाँ पे अदानी transmission अभी जो result आया था ठीक है वो भी वैसे weak था अदानी energy solution इसका result वीक था लेकिन इनका भी जो transmission pipeline है वो 17,000 करो यहाँ पे नियरे 12-14 मेने के अंदर यहाँ पे इनकी जो pipeline है वो बढ़ती हुए दिखाए जया सकती है इनका growth 12-14 मेने में बढ़ता हुआ दिखाए जया सकता है तो अभी result वीक है तो ज्यादा momentum नहीं आएगी अदानी transmission में ठीक है लेकिन अदानी green में momentum आ सकती है यह बात ध्यान में रखेगा तीक है एनक अदानी port में आ सकती है अदानी enterprise में आ सकती है आगे बाद clear सभी को तीक है तो short and simple में आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ आपको ध्यान में क्या रखना है simple बात अदानी transmission का stock में अगर कोई बूचे one word answer तो अदानी transmission में अभी growth नहीं है अ ज्यादा उपर जाएगा अभी के लिए ठीक है वलका हलका momentum कर सकता है जैसे कि दूसरे अदानी group करते है clear तो इसको यह थोड़ा stable to positive रह सकते है इसमें tension मत लिजेगा जो ज्यादा positive रहेगा उसमें आपको देखना है अदानी green क्योंकि इनका result year to year strong बढ़ रहा है growth और कर रह तो यह भी continue कर सकता है अदानी port and अदानी enterprise नएने airports डेवलप हो रहा है अभी एक बंदरगा में यहाप एक news है थी कि इनका जो एक बंदरगा है यानि कि port है ठीक है वो भी यहाँ पे acquire होता हुआ दिखाई दिया है तो अदानी port भी momentum में है और ACC इनका तो result अच्छे आए है तो यह भी और momentum कर सकता है आई बाद समझ में तो आपको इतने stocks अभी के लिए radar पर रखने अगर priority वाइस पूछने जाए first priority अदानी port second अदानी enterprise third priority आप ACC को रख सकते है और चौथी अदानी green या अदानी power दोनों में से किसी को भी रख सकते है ठीक है बागी के stocks positive है लेकिन वो थोड़े slow है वो slow रहेंगे जब तक कि result में improvement नहीं दिखाई देता doubts clear होगे तो hope आपको ये video काम आया होगा अदानी analysis हमारी अब तक की सबसे best रही है हम लोग ने आपको हर बाद समझाने की कोशिश की है ठीक है I'm sure आपको ये काम होगे current analysis भी तो अगर video पसंद आए video को like करने ना channel subscribe कर देना और कोई doubt रहता है तो comment कर देना या video rewind कर लेना I'm sure और आप समझ जाएंगे ठीक है तो short and civil में गबराना नहीं है अदानी group में अभी कोई panic नहीं है लेकिन अगर result end तक आपको focus करना है election end तक तो अदानी port को सबसे priority high रखने ही पड़ेगी anyhow ठीक है फिर आप ऐसा हो तो enterprise को रख सकते हैं क्योंग अभी जो news आई है वो भी तो मि मिलते हैं मेंबर्स अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई जाए हिट